Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ ये एक बहुत ही सुंदर प्लांट के बारे में शेयर करूँगी, जो कि है Poinsettia. और यही है वो प्लांट जो कि विंटर में इसका पत्ता जो होता है वो सारे का ऐसा कलर का हो जाता है। जिस कलर का आप लेंगे, पिंक कलर, बहुत सारे रंगों में इसका ऐसा पत्तियाँ मिलता है और विंटर में इसका पत्तियों का कलर ऐसा कलरफुल हो जाते हैं। तो आपको जो भी पसंद है वो आप ले सकते हैं इस विंटर में। और अक्टूबर नवंबर से ऐसा कलर चेंज होना शुरू हो जाते हैं इस प्लांट का। तो आज इस प्लांट को हम रिपोर्टिंग भी करेंगे और साथ में इस प्लांट के लिए हमें कैसा सॉइल चाहिए, कितना धूप देना है, कितना पानी देना है और साथ में क्या-क्या फर्टिलाइज़र हम इस प्लांट को दे सकते हैं। तो ये सारे डिटेल्स मैं इसी वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स, इसीलिए वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा। और ये जो प्लांट है अभी हम इसको रिपोर्टिंग करते हैं पहले। देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए आप 10 इंच 8 इंच से पॉट ले सकते हैं। छोटा प्लांट होने से मेरा ये 10 इंच का पॉट है और उस पॉट में ऐसा ड्रेनेज सिस्टम बनाने के लिए ऐसा पॉट में सेत बना लीजिएगा और उस सेत को फिर हमें कुछ बड़े-बड़े पत्थर से ऐसा करके ढकना पड़ता है। कोई भी चीज़ हो उसी से आपको ऐसा करके ढक के उसके ऊपर आपको छोटे-छोटे पत्थर या फिर सैंड देने से बहुत ही अच्छा well drain well drainage system हो जाते हैं। ये देखिए, मैंने कोकोनट शेल दे रही हूँ मैं, तो आप भी दे सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल है। इसके ऊपर में ये देखिए, ये छोटे-छोटे पत्थर और सैंड मिला हुआ है, तो इसको मैं ज़्यादातर डालती हूँ। और इसके ऊपर में हमारा फिर जो सॉइल मीडिया बनेंगे वो हमें डालना है। तो ये ड्रेनेज सिस्टम बहुत ही अच्छे तरीके से बन गया है और इन प्लांट्स को हमें बहुत ही अच्छा वेल ड्रेनेज सिस्टम बनाना पड़ता है इन प्लांट्स के लिए। और इसका अभी हम पॉटिंग मिक्स देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए हमें एक भाग गार्डन सॉइल चाहिए होंगे और ये जो क्ले मिट्टी है वो हमारा जो मिट्टी होता है वो क्ले मिट्टी ज़्यादा है और इसीलिए हमने एक भाग लिया है और साथ में एक भाग हमने कंपोस्ट लिया है और साथ में ये है सैंड। तो इसको आपके जो सॉइल है उस हिसाब से लेना है। मैंने दो पार्ट सैंड लिया है। अगर आपका जो सॉइल है वो भी अगर ऐसा क्ले मिट्टी ज़्यादा है, क्ले है ज़्यादा, तो फिर आप भी दो पार्ट सैंड लीजिएगा। और अगर आपका मिट्टी सैंडी मिट्टी है तो आप एक पार्ट ले सकते हैं।
और कंपोस्ट में से आपके पास जो भी कंपोस्ट अवेलेबल है वही आपको एक पार्ट लेना है। और साथ में फंगिसाइड पाउडर मिलाइएगा, अगर आपके पास अवेलेबल है तो ज़रूर मिलाइएगा। तो यही सबको अभी हमें अच्छे से मिलाना है और मैंने मिला के भी रखा है। और मैंने देखिए वो बकरी का खाद डाला है। तो फ्रेंड्स अभी हम इस पॉटिंग मिक्स को इस पॉट में डालते हैं, यानी प्लांट्स को रिपोर्टिंग करते हैं। और फ्रेंड्स आप लोग देखते रहिएगा कैसे करके हमें इस प्लांट को रिपोर्टिंग करना है और साथ में हम इस प्लांट का कंप्लीट केयर टिप्स शेयर करते हैं। फ्रेंड्स पहले हम बात करते हैं इस प्लांट को हमें कितना धूप देना है। फ्रेंड्स ये जो प्लांट होता है इसको धूप चाहिए होता है, लेकिन डायरेक्ट धूप नहीं देना है। इसको आप ऐसी जगह पे रखिएगा, खुला जगह पे रखिएगा, शेड के नीचे नहीं रखना है। जो इनडायरेक्टली ब्राइट सनलाइट अच्छे से आ जाते हैं ऐसे जगह पे आपको रखना चाहिएगा, चाहिए इस प्लांट को। यानी सेमी शेड में भी आप रख सकते हैं, लेकिन सुबह का धूप आप ज़रूर दीजिएगा दो तीन घंटे का, तो इस प्लांट के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। और इस विंटर में आप फुल सनलाइट में भी रख सकते हैं और जब समर आ जाए तब तो आप सेमी शेड में रख सकते हैं इस प्लांट को। ऐसे करके आप इस प्लांट को धूप दे सकते हैं। ऐसे तो इसका, ऐसे तो जो प्लांट है ये तो जो फूल होता है इसमें वो बहुत ही छोटा-छोटा होता है, उस फूल का इतना वैल्यू नहीं है हम सबके लिए। जो पत्ता होता है इसका वो पत्तियों का ही वैल्यू होता है, इसका शार्म होता है, जो ब्यूटी है इसका उस पत्तियों में है। तो इसलिए इसको एक पत्तेदार प्लांट्स जैसा ही हम लोग सोच सकते हैं। तो इसीलिए धूप तो ज़्यादा नहीं देना है इस प्लांट का, इस प्लांट को। तो उस हिसाब से आप धूप दीजिएगा, जो मैंने बोला कि इनडायरेक्टली ब्राइट सनलाइट आते हैं ऐसे जगह पे आप रखिएगा और इस विंटर में आप फुल सनलाइट में भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी हम बात करते हैं इन प्लांट्स को हमें पानी कितना देना है। फ्रेंड्स पानी तो हमें बहुत ही अच्छे से देख के ही पानी देना है, क्योंकि इसीलिए हमने इसका जो सॉइल मीडिया है उसको ज़्यादा, उस सॉइल मीडिया में हम ज़्यादा सैंडी मिट्टी, सैंड मिला दिया ताकि सैंडी मिट्टी बन जाए। और इसीलिए दिया है ताकि पानी ज़्यादा देर उस मिट्टी में ना रुके। तो इसीलिए हम जब देखें कि ऊपर का मिट्टी थोड़ा सूख गया है तब हमें इस प्लांट में पानी देना है। और या फिर आप हाथ लगा के देख सकते हैं कि अंदर में मॉइस्चर है कि नहीं, तब आपको पानी देना है। लेकिन अंदर ही अंदर मॉइस्चर रखना ज़रूरी है, मॉइस्ट रखना ज़रूरी है। और देखिए बिल्कुल ऐसा ही करके आप भी रिपोर्टिंग कीजिएगा। जो हम मिट्टी डालते हैं पॉट में, उसको थोड़ा सा ऐसा करके दबा के मिट्टी को भराइएगा, हल्का दबा के तो बहुत ही अच्छा रहेगा। जो एयर नहीं तो कभी कभी एयर रह जाते हैं और उस एयर से फिर फंगस लग जाते हैं। और थोड़ा सा हल्का दबा के मिट्टी भराने से फंगस लगने का डर कम रहता है। और बिल्कुल ऐसा ही करके आप भी रिपोर्टिंग कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, ये पानी का बारे में भी मैंने बोल दिया। अभी हम बात करते हैं इन प्लांट्स को हमें धूप कितना, धूप भी हो गया, हम फर्टिलाइज़र क्या क्या दे सकते हैं उसके बारे में बातें करते हैं। फ्रेंड्स, ये प्लांट को फर्टिलाइज़र भी ज़्यादा नहीं चाहिए होता है। आप एक इसको महीने में एक बार सेम रेशियो का एनपीके जो होता है नाइनटीन नाइनटीन नाइनटीन, वो बहुत ही अच्छा होता है इस प्लांट के लिए। उसको आप, मेरा ये दस इंच का पॉट है तो एक चम्मच हमें महीने में एक बार प्लांट्स के चारों तरफ़ डाल के फिर पानी देना है। और फ्रेंड्स, कोई भी फर्टिलाइज़र जब आप डालें उसके पहले दिन आपको पानी देना है प्लांट्स में, फिर उसके पिछले यानी उसके अगले दिन जब आप फिर फर्टिलाइज फर्टिलाइज़र डालें तो फिर दोबारा पानी डालें। ऐसा करने से प्लांट्स का जो जो प्लांट्स है वो बहुत ही अच्छे तरीके से उस फर्टिलाइज़र को ले सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसको हम और एक तरीके से भी फर्टिलाइज़ कर सकते हैं, जो कि है मस्टर्ड केक पाउडर। वो आपको एक चम्मच लेना है और बोन मिल या फिर सुपर फॉस्फेट जो आपके पास अवेलेबल है वो आपको आधा चम्मच लेना है और साथ में आधा चम्मच आपको पोटास मिलाना है। तो तीनों को अच्छे से मिला के आप ये दस इंच के पॉट में पूरा डाल सकते हैं और आठ इंच का होने से उससे थोड़ा सा कम करके लीजिएगा। और तो यही है ये इस प्लांट का फर्टिलाइज़र, ये महीने में एक बार डालने से हो जाएगा। और जो एनपीके है वो आठ इंच होने से आप आधा चम्मच डालिएगा प्लांट्स के चारों तरफ़। और साथ में अभी हम जो विंटर में मस्टर्ड केक का लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाते हैं वो आप ज़रूर डालिएगा। इस प्लांट को दस दिन के अंदर अंदर आप डाल सकते हैं और ऐसे ही करके हम इस प्लांट को फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। और साथ में अभी हम बात करते हैं इस प्लांट को अच्छे रखने के लिए हमें हर फिफ्टीन डेज़ के अंदर अंदर पेस्टिसाइड का स्प्रे करना है। तो हमें क्या पेस्टिसाइड स्प्रे करना है उसके बारे में देखिए। देखिए फ्रेंड्स, इसको आप डाईमेथोएट थर्टी परसेंट वाला कोई भी पेस्टिसाइड स्प्रे कर सकते हैं और साथ में वो अगर आप नहीं दे सक, नहीं देना है आपको तो फिर आप जो नीम ऑयल है उसका स्प्रे कीजिएगा तो आपका प्लांट्स बहुत ही अच्छा रहेगा और कोई बीमारी आएगा ही नहीं प्लांट्स में। और साथ में फंगिसाइड का भी स्प्रे कीजिएगा अगर आपके पास अवेलेबल है तो वो भी twenty two twenty five days के अंदर अंदर पत्तियों में स्प्रे कीजिएगा। और जब ऐसा कलरफुल पत्ते आ जाते हैं तब आप पत, ये कलरफुल पत्तियों में स्प्रे मत कीजिएगा क्योंकि इसका कलर ख़राब हो जाएगा। जो ग्रीन पत्ता है उसी वो सब में स्प्रे कीजिएगा। और फ्रेंड्स इस प्लांट्स का जो पत्तियाँ होता है कभी कभी कुछ स्पॉट आ जाता है, उसके लिए आप माइक्रो न्यूट्रिशन का स्प्रे कीजिएगा तो आपका प्लांट्स बहुत ही अच्छा रहेगा। और ये आपको महीने में एक बार करने से हो जाएगा। एक लीटर पानी में एक चम्मच आपको लेना है और अच्छे से घोल के प्लांट्स में स्प्रे करना है। तो ऐसा करने से आपका प्लांट बहुत ही अच्छा रहेगा। और यही था मेरा आज आप लोगों के साथ शेयर करना। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग अच्छे से रहिएगा और खुश रहिएगा और साथ में हमारे लिए भी थोड़ा सा दुआ कीजिएगा। Thank you so much for watching.